जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इंफॉर्मेटिव लगते हैं, आपको हमारा काम पसंद आता है, तो आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं इसके पेट्रॉन बन करके। और पेट्रॉन का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप पेट्रॉन बन सकते हैं। और एक और तरीके से आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, वो है इसकी मेंबरशिप लेकर के। और मेंबरशिप का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल के मेंबर बन सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं।
मणिपुर में दंगे चल रहे हैं, वह मणिपुर के तरफ झांके नहीं, देख रहे नहीं, और यहां G-20 का ये चल रहा है। हर जगह हर खंबे को उनका ही फोटो है। मैं बोला लोगों को याद दिला रहे क्या, क्योंकि इतने जितने खंबे हैं delhi में, हर खंबे के ऊपर modi का फोटो, उनके कोई मिनिस्टर का भी नहीं, एक आधा भी। अच्छा, महात्मा गांधी जी का नहीं है, जवाहरलाल नेहरू जी का नहीं है, किसी का नहीं है, सिर्फ modi अकेला। यानी modi क्या गुत्ता लिए क्या इस देश का? बने प्राइम मिनिस्टर, लेकिन उसका मतलब ये नहीं सब कुछ उन्हीं का है। और 2024 में हम एक संगठन बनाकर काम कर रहे हैं इंडिया के नाम से। वो इंडिया का नाम रखते ही ये bjp वालों को क्या हुआ मुझे मालूम नहीं, भारत रखो, भारत रखो।
दोस्तों, यूं तो साल 1999 से G-20 की बैठकें हो रही हैं, लेकिन तब इनमें मेंबर मुल्कों के फाइनेंस मिनिस्टर्स और सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स हिस्सा लिया करते थे। एशिया में इकोनॉमी क्राइसिस के दौरान इन्हीं ने मिलकर G-20 का गठन किया था, इस सोच के साथ कि ग्लोबल इकोनॉमिक और फाइनेंशियल मुद्दों पर चर्चा करी जा सके। पर साल 2007 और 8 में आई ग्लोबल मंदी के बाद G-20 की तस्वीर बदल गई।
G twenty, G seven, ASEAN, BRICS, SAARC, Shanghai, NATO, OPEC और ना जाने ऐसे कितने इंटरनेशनल ग्रुप्स हैं जिनकी बैठकें आए दिन सुर्खियों में रहती हैं। इन दिनों दुनिया की टॉप इकोनॉमीज के ऑर्गेनाइजेशन G-20 की खूब चर्चा है। G-20 के 18वें समिट का अरेंजमेंट इस बार नई delhi में हो रहा है और इसकी तैयारियां भी तकरीबन पूरी हो चुकी हैं। इस समिट में हिस्सा लेने वाले नेताओं के भारत पहुंचने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। हालांकि चीन के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग और रूसी प्रेसिडेंट व्लादिमीर putin इस बार समिट में शामिल नहीं हो रहे हैं। लेकिन दोस्तों, सबसे अहम बात यह है कि दुनिया के तमाम जानकारों का मानना है, या यूं कह लें कि उनका कहना है कि G-20 से दुनिया को अब तक कुछ भी हासिल नहीं हुआ है। तमाम जानकार मानते हैं कि G-20 एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें फाइनेंशियल हालातों को सुधारने की बात करी गई है, लेकिन इसका कोई खास असर हुआ हो दुनिया में ऐसा कुछ भी दिखता नहीं है। ऊपर ऊपर से देखें तो G-20 की बैठकों में आपको खूब तड़क भड़क नजर आएगी, सजावट, दुनिया की 20 बड़ी अर्थव्यवस्था वाले मुल्कों के मुखिया का एक जगह जुटना, एजेंडा तय करना, लेकिन गहराई से देखें तो अभी तक G-20 से कुछ भी हासिल नहीं हुआ है। क्लाइमेट चेंज जैसे मसले मौजूद हैं जिन पर पेरिस समझौते के बाद भी कुछ नहीं हुआ। दरअसल G-20 के मेंबर कंट्रीज पर कोई कंपल्शन, कोई ऑब्लिगेशन या दबाव तो है नहीं कि वो G-20 के मंच पर करे गए अपने वादों को निभाएं ही। वहीं दूसरी तरफ G-20 के पास भी ऐसा कोई जरिया नहीं है जिसके तहत इन वादों को लागू करने के लिए कुछ किया जा सके। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे यूनाइटेड नेशंस में बातचीत होती है तो उसके पास पैसा है, मतलब फंड है, जिसका इस्तेमाल कुछ मामलों में किया जा सकता है, पर G-20 में ऐसा कुछ नहीं है। तो आपको बता दूं कि 9 और 10 सितंबर को नई delhi में इस समिट की अहम बैठकें होनी हैं, लेकिन बैठक का कोई तय एजेंडा नहीं है। पर उम्मीद है कि क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल चैलेंजेस, रूस यूक्रेन जंग, क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन और गरीबी जैसे मुद्दे चर्चा का हिस्सा होंगे। दोस्तों, G-20 ग्रुप में 19 मुल्क शामिल हैं। अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arab, South Africa, Turkey, United Kingdom और अमेरिका।
हर साल एक रोटेशनल सिस्टम के तहत मेंबर कंट्रीज को सम्मेलन की मेजबानी का मौका मिलता है। हर साल मेजबान मुल्क G-20 की बैठकों को ऑर्गेनाइज करते हैं। एक थीम के तहत बैठकें होती हैं और कई एम्बिशियस टारगेट्स तैयार करे जाते हैं, लेकिन इन एम्बिशियस टारगेट्स का कुछ होता हुआ दिखता नहीं है। साल 2008 से लेकर साल 2022 तक G-20 की अब तक हुई 17 बैठकों का हासिल क्या रहा है, इस पर कोई बात ही नहीं करता है। कुल मिलाकर G-20 के बहुत ज्यादा अचीवमेंट्स तो आपको देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन ऐसा लगता है कि G-20 का गठन ही अपने आप में एक बड़ा अचीवमेंट है। दरअसल दोस्तों, पहले G7 या G8 जैसे बड़े ग्रुप ग्लोबल इकोनॉमिक के मसलों पर फैसला ले लिया करते थे, लेकिन जब इकोनॉमिक सिस्टम बदलने लगा और 2008 की फाइनेंशियल क्राइसिस यानी आर्थिक मंदी के दौरान इन देशों को एहसास हुआ कि उनका यानी वेस्टर्न कंट्रीज का दबदबा अब उतना असरदार नहीं रहा कि जो इकोनॉमिक इनइक्वालिटी आ रही थी उनसे निपट सके, तब उन्होंने इस फोरम को बनाया ताकि उभरती हुई ताकतों को भी इसमें शामिल करा जा सके, उन्हें फाइनेंशियल फैसलों का हिस्सा बनाया जा सके। लेकिन चीन और रूस के प्रेसिडेंट का इस तरह G-20 की बैठक से खुद को दूर करना G-20 के रेलिवेंस पर सवालिया निशान खड़ा करता है। दोस्तों, अंग्रेजी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने G-20 के बैकग्राउंड पर एक रिपोर्ट पब्लिश करी है। इस रिपोर्ट का टाइटल है, बार बार फेल होने के बावजूद भी G-20 क्यों मायने रखता है। इस आर्टिकल को डेमियन केव ने लिखा है। इस आर्टिकल में कुछ क्रिटिक्स G-20 के रेलिवेंस या काबिलियत पर सवाल खड़ा करते हैं। इन जानकारों का मानना है कि इस साल चीन के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का G-20 समिट में शामिल नहीं होने के फैसले के बाद ये फिक्र वाजिब है और ये साफ तौर से कहा जा सकता है कि G-20 कमजोर हो गया है। कई फॉरेन पॉलिसीज के जानकारों के हवाले से इस आर्टिकल में लिखा गया है कि रेलिवेंस बरकरार रखने के लिए G-20 को अपने वेस्ट परस्त नजरिए को बदलने की जरूरत है। अगर वेस्टर्न कंट्रीज की पॉलिसीज को बढ़ावा मिलता रहा तो मेंबर मुल्कों में आगे सहमति नहीं बन पाएगी। दोस्तों, इस आर्टिकल में आगे लिखा गया है कि delhi में होने जा रही बैठक के एजेंडे में क्लाइमेट चेंज, फाइनेंशियल डेवलपमेंट और कम इनकम वाले देशों में कर्ज का बोझ कम करना, यूक्रेन में रूस के जंग से बढ़ा इन्फ्लेशन जैसे मुद्दे शामिल हैं। अगर मेंबर कंट्रीज इनमें से किसी एक या सभी मुद्दों पर आम सहमति नहीं बना पाते हैं तो वह आखिरी में एक ऑफिशियल साझा ऐलान करेंगे। लेकिन इस ऐलान के बाद क्या होगा, क्योंकि जब नतीजों की बात आती है तो अक्सर कुछ भी नजर नहीं आता है।
1999 में गठन के बाद से इस ग्रुप के ज्यादातर साझे बयान बस बयान तक ही लिमिटेड रह गए। जैसे रोम में साल 2021 की समिट के दौरान G-20 नेताओं ने कहा कि वो मीनिंगफुल और इफेक्टिव एक्शंस के साथ ग्लोबल वार्मिंग को कन्फाइंड करेंगे, विदेशों में कोयला बिजली प्लांट्स के फाइनेंसिंग को खत्म करेंगे। लेकिन बाद में साल 2022 में इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने बताया कि दुनिया भर में कोयला बेस्ड बिजली का प्रोडक्शन एक नई ऊंचाई पर पहुंच गया है। इस साल कोयले में इन्वेस्टमेंट 10% बढ़कर 150 अरब डॉलर होने की उम्मीद है। वहीं दूसरी तरफ कुछ जानकारों का मानना है कि इस तरह के प्लेटफॉर्म तभी ज्यादा कामयाब होते हैं जब दुनिया में जियोपॉलिटिकल तनाव कम हो। अभी ऐसे हालात हैं कि ये तनाव बहुत ज्यादा हावी है। बड़ी ताकतें आपस में एक दूसरे के साथ काम करने को तैयार नहीं है। रूस, चीन एक तरफ है और वेस्टर्न कंट्रीज एक तरफ है। लेकिन राहत की बात यह है कि सिर्फ G-20 ही एक ऐसा ग्रुप है जो काम कर रहा है, जिसकी बीते एक साल की सभी बैठकें पूरी हुई हैं, जिसमें डेवलप और डेवलपिंग मुल्क दोनों साथ आ रहे हैं। चीन और रूस के प्रेसिडेंट भले ना हिस्सा ले रहे हों, लेकिन उनके रिप्रेजेंटेटिव्स भारत आ रहे हैं, इसलिए इसे एक अलग नजरिए से भी देखा जा सकता है। पर G-20 ग्रुप के अचीवमेंट के सवाल पर वापस लौटे तो दुनिया के तमाम जानकार सीधे और साफ वर्ड्स में कहते हैं कि G-20 से दुनिया को अब तक कुछ भी हासिल नहीं हुआ है। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें, ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स टाइम पर मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोस इंफॉर्मेटिव लगते हैं, आपको हमारा काम पसंद आता है, तो आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं इसके पैट्रॉन बन करके। और पैट्रॉन का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप पैट्रॉन बन सकते हैं। और एक और तरीके से आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, वो है इसकी मेंबरशिप लेकर के। और मेंबरशिप का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट मेंबर बन सकते हैं। और दोस्तों, आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।